हेलो एवरीवन, तो आज हम golgappe ka pani बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने मीठा पानी, तीखा पानी प्लस मिक्स पानी बनाकर तैयार किया है। बिल्कुल आसान से तरीके से आपको बताने वाली हूँ, तो चलिए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल में हम 100 ग्राम इमली डालेंगे और इस इमली को हमें तीन से चार बार अच्छे से धो लेना है ताकि इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ हों वो निकल जाएं। तो बिल्कुल इस तरह से हाथ से थोड़ा थोड़ा इसको मैश करते हो आप इसको धो लें और उसके बाद एक से डेढ़ गिलास पानी में आप इसको भिगो दें। और आप चाहें तो इसको गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं ताकि इसका जो पल्प है वो जल्दी से निकल जाएगा। तो इसको भिगो दिया है मैंने, हम इसको ढककर साइड में रख लेंगे और इसके बाद हम तीखा पानी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बाउल मैंने coriander leaves ली हैं काट कर और एक बाउल मैंने मिंट की पुदीने की पत्तियाँ ली हैं और ये आठ से दस हरी मिर्चें, दो इंच अदरक का टुकड़ा। तो सारी चीज़ों को हम ऐसे मिक्सर में डाल लेंगे और इनको एक चटनी के जैसे बनाकर हमें तैयार करनी है। मैंने यहाँ पर आठ से दस हरी मिर्चों का इस्तेमाल किया है। जितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इनको ज़्यादा या कम कर सकते हैं। आप चाहें तो थर्टीन से फोर्टीन तक ग्रीन चिली भी इसमें डाल सकते हैं। तो ज़रूरत के अनुसार आप इसमें पानी ऐड कर लें ताकि इसको पीसने में थोड़ी सुविधा हो जाए। तो यहाँ पर आधा जो मटेरियल है वो मैंने पीस कर तैयार कर लिया है और इस बार हम जो बचा हुआ है वो भी पीस कर ऐसे ही तैयार कर लेंगे। मेरा जो चटनी का जार है वो थोड़ा सा छोटा है तो एक बार में सारी चीज़ें नहीं फिट हो रही हैं, इसके लिए मैंने इसको दो बार में किया है। तो ये जो सारा ग्रीन पल्प है ये बनकर तैयार हो गया है। हम इसको एक बड़े से मिक्सिंग बॉल में निकाल लेंगे। और यहाँ पर एक छोटी सी बॉल ली है मैंने, इसमें हम पानी पूरी का मसाला तैयार करेंगे। तो एक चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच काला नमक और ये आधा चम्मच heeng, ये डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करता है। और ये ना भुना हुआ जीरे का पाउडर है जो अक्सर हम किचन में रखते हैं। तो जीरे का पाउडर हम दो चम्मच डालेंगे और ये दो चम्मच chaat masala मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी ब्रांड का chaat masala जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे जो टेस्ट है वो बहुत ही एनहेंस होकर आता है, तो आप ये ज़रूर डालिएगा। और सबसे लास्ट में हम इसमें एक चम्मच अमचूर का पाउडर भी डाल देंगे। तो यहाँ पर अमचूर का पाउडर मैंने डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, घर में ही हमने गोलगप्पे का जो ड्राई मार्केट से भी आता है ना, उसी तरह का एक पाउडर बनाकर घर में तैयार कर लिया है, घर में अवेलेबल सारे मसालों से। और ये जो इमली का पल्प हमने बनाया था ना, उसी में से आधा कप इमली का पल्प लेकर मैंने इस मसाले को भिगो दिया है। तो भिगोने के बाद हम इसको इस ग्रीन चटनी में डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो लगभग छः कप पानी मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ।
और बाद में मिक्सर का जार धोकर भी मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। ये देखिए यहाँ पर। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले का अग्र है ना वो पूरी तरह से इसमें निकल जाए। अभी इसको हम ऐसे ही साइड में रख देंगे और थोड़ी देर के बाद हम इसको फ़िल्टर करेंगे। आप चाहें तो इसको बिना फ़िल्टर करे भी ले सकते हैं, लेकिन फ़िल्टर करने के बाद एकदम बाज़ार जैसे हो जाता है। तो यहाँ पर हम मीठा पानी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लगभग एक कप इमली का पल्प निकाल, जो हमारा निकला था वो मैंने सॉस पैन में डाल दिया है और थ्री फोर्थ कप मैंने यहाँ पर गुड़ को काट कर डाला है। एक चम्मच नमक, दो चम्मच जीरा, एक चम्मच पिसी हुई सौंफ का पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर और ये एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच chaat masala और ये दो चम्मच हम इसमें सौंठ का पाउडर डालेंगे। जो अदरक का ड्राई ड्राई अदरक का पाउडर आता है ना, बस वही कहीं कहीं पर उसको सौंठ का पाउडर भी बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच डाल दिया है। सो ये सौंठ का जो पाउडर है ना, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है मीठे पानी का, तो आप ये ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसको पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर, बस गुड़ को मेल्ट होने तक, उससे ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना है। तो दो से तीन मिनट में ही जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद हम इसको ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा उबाल आने लगा है, ये जो गुड़ है मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसको ठंडा कर लेते हैं। और ये हमारे तीखे पानी को रखे हुए भी काफ़ी देर हो गई है, तो मसालों का पूरा अग्र इसमें आ गया है। हम इसको छान कर ले लेते हैं। तो ये देखिए मैंने छान लिया है इसको। आप चाहें तो इसको बिना छाने भी एंजॉय कर सकते हैं। मार्केट में बहुत सारे जो गोलगप्पे वाले होते हैं वो बिना छाने ही पानी को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन छानने से ये थोड़ा सा और स्मूथ हो जाता है। यहाँ पर थोड़ी सी बूंदी हम डाल देंगे ताकि जो लुक है वो भी एकदम मार्केट जैसा आए। तो इसी तरह से ये जो मीठा पानी है ये ठंडा हो गया है अभी, ये मैंने मिक्सिंग बॉल में डाल दिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो लगभग डेढ़ कप पानी मैंने इसमें ऐड किया है। और ये देखिए हमारा जो मीठा पानी है वो भी बनकर तैयार है। हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसमें भी थोड़ी सी बूंदी डाल देंगे। तो ये मैंने डाल दी है। तो मीठा पानी प्लस तीखा पानी जो है बनकर तैयार है। और मिक्स पानी के लिए आप दोनों को मिक्स कर दीजिए तो मिक्स पानी भी बनकर तैयार हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद। फिर मिलेंगे ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ।